monsoon की शुरुआत में ही अगर money plant को आप ये दो चीज़ों से बनी खाद दे देते हैं तो फिर पूरी बरसात ग्रोथ भी बहुत तेज़ होगी। साथ ही साथ अगर कोई फंगस या इंसेक्ट money plant में लग रहा है तो वो प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। और plant बहुत तेज़ी से घना होगा, उसके पत्तों में एक शाइनिंग, एक चमक आएगी और बहुत ही बुशी हो जाएगा। तो money plant की केयर और उसके फर्टिलाइज़र से संबंधित आज की ये वीडियो है। तो चलिए फिर देरी ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for Gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो money plant के पत्ते इस समय थोड़े से बर्न किए हुए आपको दिखाई दे रहे होंगे, क्योंकि क्या हो रहा है ना कि धूप बहुत तेज़ है, गर्मी भी बहुत हाई लेवल पे चल रही है। ऐसे में जो money plant या फिर इस तरीके के इंडोर Plants होते हैं, उस उन सभी Plants की कंडीशन इस समय थोड़ी डाउन चल रही है। मेरे भी money plant में कुछ लीव्स हैं जो बर्न हो रही हैं, मैं आपको दिखाती हूँ। ये ज़्यादातर वो वाली लीव है जो धूप की तरफ थोड़ा सा रहती है, मतलब डायरेक्ट धूप तो नहीं पड़ती है, इनडायरेक्ट धूप पड़ती है, लेकिन फिर भी क्योंकि बहुत तेज़ धूप है तो इनडायरेक्ट धूप भी plant को बर्न कर रही है। क्या ही कर सकते हैं। ये देखिए आप पत्ते आपको किनारे किनारे से बर्न दिख रहे होंगे, ये सिर्फ और सिर्फ गर्मी की वजह से है, बाकी कोई ऐसी प्रॉब्लम money plant में नहीं है। तो अगर आपके money plant में भी कुछ इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो आप परेशान ना हो, monsoon के सीज़न आते ही ये प्रॉब्लम धीरे धीरे ठीक होने लगेगी। तो इसके लिए आपको फर्टिलाइज़र कौन सा तैयार करना है जिससे पूरे monsoon पौधा हरा भरा बना रहे, ग्रोथ भी अच्छी हो और साथ ही साथ उसमें इंसेक्ट और फंगस ना लगे। तो इसके लिए चलिए अब हम खाद तैयार कर लेते हैं। इस खाद की सारी डिटेल मैं आगे आपको वीडियो के साथ शेयर करती रहूँगी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे पानी ले लिया है। पानी आप अपने plant की और मिट्टी या फिर जो आपका पॉट है उसके हिसाब से लीजिएगा। और उसके बाद मैंने यहाँ पे आधा चम्मच जो नीम खली होता है उसका इस्तेमाल किया है। मेरा स्पून थोड़ा बड़ा है तो इसलिए मैंने आधा चम्मच लिया है। अगर आपका स्पून छोटा है तो आप एक चम्मच भी ले सकते हैं। चम्मच का साइज़ भी डिपेंड करता है, तो आप देख लीजिए ध्यान से। इसके बाद दूसरे नंबर पे जो मैंने फर्टिलाइज़र लिया है ये है लकड़ी की राख। तो जो नीम खली है और जो लकड़ी की राख है ये दोनों ही बहुत ही अच्छा असर दिखाएंगी बरसात के मौसम में, क्योंकि क्या होता है जब बारिश होती है समय समय पे पानी जब plant को गिरता है मिलता है तो ऐसे में काफ़ी टाइम तक मिट्टी सूख नहीं पाती है, तो फंगस बहुत तेज़ी से लगता है और जो plant होते हैं उसके लीव्स में स्पॉट पड़ना शुरू कर देते हैं, बीच बीच में जो होते हैं वो खासकर इंसेक्ट ही होते हैं। तो आपको क्या करना है, इस खाद को बना के और इसे अपने plant को देना है। अगर आपके plant में ज़्यादा इंसेक्ट हो गए हैं तो आप एक अच्छा इंसेक्टिसाइड भी स्प्रे कर सकते हैं। वैसे मुझे money plant में एज सच कोई इंसेक्ट कभी दिखा नहीं।
जो इसमें नीम खली है वो plant को बहुत सारे माइक्रोन्यूट्रिएंट्स देगी और इसके बाद मिट्टी में फंगस से जो प्रॉब्लम्स आ जाती है उससे plant को दूर रखेगी। इसके बाद दूसरे नंबर पे हमने लकड़ी की राख ली है, तो लकड़ी की राख में पोटेशियम पाया जाता है, साथ ही साथ ये फंगस से मिट्टी को और plant को प्रोटेक्ट करती है। और जिस भी चीज़ में पोटेशियम पाया जाता है तो पोटेशियम का काम क्या होता है कि एक देखिए, अगर आप इसे फूल और फलों के Plants को दे रहे हैं तो यहाँ पे ये फूलों की, फलों की, सब्जियों की क्वांटिटी को बढ़ाता है, लेकिन ये plant की इम्यूनिटी को भी बहुत स्ट्रॉन्ग करता है। तो क्या होता है बरसात में क्या होता है, अक्सर plant बहुत जल्दी जल्दी इंसेक्ट से प्रॉब्लम होने लगती है, जड़ें जो होती हैं गलना शुरू कर देती हैं, तो ये plant को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है। छोटी मोटी प्रॉब्लम्स plant खुद ही हैंडल कर लेता है, उसमें कोई प्रॉब्लम ऐसे आ नहीं पाती है। तो ये दोनों खाद जब हम मिक्स करके देंगे, हाँ अगर आप चाहें तो इसे तुरंत भी दे सकते हैं, और अगर आपको और बेहतर परिणाम चाहिए तो आप इसे दो दिनों के लिए कहीं छांवदार जगह पे ढक दें और उसके बाद फिर इसको दुगना पानी मिक्स करके डाइल्यूट करें और उसके बाद अपने money plant को दे दें। बस आपको ध्यान रखना है, ये फर्टिलाइज़र जब भी आप दें तो सुबह के ही समय दें। जैसे money plant या कोई भी इंडोर plant जो होता है उसको जब भी आप पानी दें तो सुबह सुबह दे दें, दोपहर में भी नहीं देना है, सुबह ही देना है। इससे क्या होता है ना कि कभी भी इंसेक्ट वाली प्रॉब्लम और फंगस वाली प्रॉब्लम नहीं आती है। आप देखिए नीचे नीचे से छोटी छोटी सी ग्रोथ हो रही है। जब मैंने फर्टिलाइज़र देने के लिए plant को थोड़ा सा ऊपर किया इसकी बेल को, तो मुझे दिखाई दिया कि इसमें छोटी छोटी बहुत सारी ग्रोथ भी नई नई आ रही है। तो money plant ऐसा ही है, इसको बहुत कम केयर की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप बस इसको यही पानी दीजिएगा। बरसात के पानी में आपको इसे रखना तो है, लेकिन क्योंकि ये इंडोर रहते हैं तो बहुत कम ही इनको बरसात का पानी मिल पाता है। तो आपको क्या करना है, जब बरसात हो तो आप इसको बारिश के पानी में छोड़ दीजिए और उसके बाद वापस इसे इसके स्पेस में ले आइए। और जब तक मिट्टी प्रॉपर सूख नहीं जाती तब तक दोबारा पानी बिल्कुल नहीं देना है। दूसरी चीज़, अगर आप इस तरीके से बाहर नहीं रख सकते हैं तो आप कोई भी बर्तन ले लीजिए, बाल्टी वगैरह, और उसको बारिश के पानी में जहाँ भी बरस रहा है वहीं रख दीजिए। इससे क्या होगा कि उस बाल्टी में पानी स्टोर हो जाएगा और फिर वो आप अपने money plant को दे सकते हैं। इसकी मॉल स्टिक में भी पानी ज़रूर दिया करें। हम लोग क्या गलती करते हैं कि money plant को पानी देते हैं तो हमारी आदत है हम मिट्टी में ही पानी दे देते हैं ताकि जड़ों को मिल जाए, लेकिन money plant क्या होता है ना कि इसको ग्रो करने के लिए इसकी मॉज स्टिक में भी पानी देना चाहिए। क्योंकि मैं जब भी अपने money plant को पानी देती हूँ तो नीचे पानी देने के बाद मिट्टी में, उसके बाद मैं मॉज स्टिक के ऊपर से जो बेल होती है, लीव्स वगैरह, उन्हें थोड़ा साइड में कर देती हूँ हाथ की मदद से। और उसके बाद ये जो मॉज स्टिक होती है ना, ये देखिए इस तरीके से दिखने लग गई है। अब मैं इस पर पानी डालती हूँ। तो इससे क्या होता है ना कि जितनी भी बेल स्टिक पे चिपकी हुई है वो वहाँ से वाटर ले लेती हैं। तो इससे जो इसका money plant का जो पत्ता होता है उसका साइज़ बहुत अच्छा होता है, बहुत फ्रेश रहते हैं, चमकदार होते हैं। तो ये जो टिप है इसको आप ज़रूर फॉलो करिएगा। और पानी ये भी आपको दिन में ही देना है। money plant को रात में कभी भी पानी मत दीजिएगा, चाहे कुछ भी हो जाए। बहुत तेज़ी से इंसेक्ट लगेंगे फिर आपके पौधे में और ये धीरे धीरे सूख जाएगा। ये देखिए इस तरीके से जो लीव्स वगैरह सूख जाती हैं या ब्रांचेस, क्या होता है ना कभी कभी सफाई वफाई करते समय ब्रांच टूट गई, plant से अलग हो गई, तो वो सूखी पड़ी रह जाती है। लेकिन जैसे ही दिखे तुरंत रिमूव करें, क्योंकि बरसात में तो ये बिल्कुल फंगस पैदा कर देगी और सफ़ेद सफ़ेद टाइप का हो जाएगा plant में। अब जितनी भी मेरी money plant की बेल है मैं वापस से इसे ये देखिए स्टिक पे ही सेट कर दे रही हूँ। इससे क्या होता है ना कि ये बहुत सुंदर लगने लगता है, बहुत प्यारा दिखता है। तो ये देखिए इस तरीके से जो जली हुई money plant की लीव है उनको समय समय पे हटाते रहिए, क्योंकि वो plant का एक्स्ट्रा फूड खाती हैं। और पौधे को अभी धूप में मत रखिएगा, पौधे को दो से तीन घंटे की डायरेक्ट सनलाइट वो मॉर्निंग वाली मिल जाए तो तो सही है। मॉर्निंग मतलब छः सात बजे जो धूप निकलती है वो वाली, बाकी नौ बजे के बाद जो धूप निकलती है उससे plant को बचाना है। ब्राइट लाइट में रखिए, एकदम अंधेरे कमरे में मत रखिए, लेकिन हाँ धूप का असर जितना कम पड़ेगा उतना ही अच्छा है। और फिर जैसे जैसे बरसात का मौसम आएगा फिर plant की ग्रोथ अपने आप अच्छी होने लग जाएगी। अगर आप मेरी वीडियोस देखते होंगे रेगुलर तो ये जो आप देख रहे हैं money plant, ये भी मैंने छोटी छोटी सी कटिंग से लगाया था, आप लोग के साथ वो वीडियो भी शेयर की थी। तो अब आप देखिए इस समय इसकी ग्रोथ कितनी अच्छी हो गई है और बाकी आगे का भी अपडेट मैं आप लोग के साथ शेयर करती रहूँगी। तो money plant से संबंधित सारी जानकारी मैंने बता दी है। इसके बाद भी कोई क्वेश्चन या कंफ्यूजन रहता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।